चाहिए जय का मतलब है जहां तक जय की आवाज जाती है वहां तक पाप भागी जाता है अगर जय नहीं बुलियो तो पाप कुड़वे मा रही जे अरे अत्ती जो रुजय बोलो कि इदर बैना है कुमरावा है पहाड पुरसर भागी जाता है और कुड़वा एक दाम की तरह हो जाए वरना भक्ति के लावा है का भक्ति के अलावा इस संसार में कुछ नहीं है कुछ भी नहीं है जब भी दुख पड़ता है तो का भगवान को याद किया जाता है प्रभू को याद किया जाता है इसी पर कभीर बाबा ने एक बहुत अच्छा पद लिखा है कि देखो संसार मा कोई कोई परेसान न करो परेसान करियो तो भागक परियो इसलिए हर किसी को एक दिन भगवान के पास जाना है कि जई हो चली जई हो चली कि डाहो नान न दिया जई हो चली ननद को आतिमा को ननद कभीर बाबा जी ने कह दिया जैसे ननद जब पहु आती है न तो बहुरिया को सबसे जादा नद भी परेसान करती है बाबी यह हम का है काम करें उसी तरह कभीर बाबा कैसे है कि सुनो एक दिन तुमको ये घर को छोड़के जाना है और जैसे घर छोड़के जाना वैसे एक दिन संसान छोड़के उपर जाना है डा हो ना डा हो ना डा हो ना नन दिया जै हो चले डा हो ना आरे जैयो चली सकी जैयो चली जैयो चली नन दी जैयो चली डा हो ना डा हो ना डा हो ना नन दिया जैयो और का काओ नई हरमा खायो खाली कमा खून हरमा मै के मत जवन मन भवा तवन खायो कोई रोक डोक नहीं पानी वाले बतासा आएगे पानी वाले बतासा खायो लेकिन जब ससुरार में जाओगी तो बंधन लग जाएगा नई हरमा खायो खाली तमा खून हरमा आरे शसुरे मा खायी हो कथा डली डाहो ना डाहो ना डाहो ना न दिया जही हो जरी और जब ससुरार को जाओगी तो शास शसुरे की शेवार ना की नी आरे शास शसुरे की सेवार न की ये सेवार ना ससुरे मा खायी हो कही की भली डाहो ना डाहो ना न दिया जही हो जरी आरे जईयो चली सक्की जईयो चली चाहो ना ओहो ना न दिया जही हो जरी और काता कभीर बाबा न आई है नाना दोईया लावाई लाई जही है नन दोईया कोन वै अमराज जी आई है नाना दोईया लावाई लाई जही है आई है नाना दोईया आरे शसुरी मा जईयो को आरे शसुरी मा जईयो कसी कहनी डाहो ना न न दिया जईयो जरी आरे शसुरी मा जईयो जरी शसुरी मा जईयो जरी जईयो नन दिया जरी डाहो ना डाहो ना न दिया जईयो जरी और कभीर बाबा काके जह कहाती कभीर सुनो भल साधो कहाती कभीर सुनो भल साधो सुनो भल साधो सुनो तुम समझो अरे कईसे नहीं ओ हरे कईसे नहीं ओ हरे की भली डाहो ना डाहो ना नन दिया जरी जरी बोली श्री श्रीता राम नाम भगवानी की हनुमान जी महराज जी की वश्री आवाले भगवानि की व्भ वैभ बहुत अच्छा लगा कम से कम पुड़वा गाहुं के लोगन को फुर्सत नहीं लेकिन बच्चन का फुर्सत है कम से कम यह आई का जय बोल देतें बड़ी अच्छी वाद है पुर्सत की बातने सब लोग गेहों काट रहें ना क्योंकि भगवान का कोई भरोस्ता नहीं कहो आज जो